हेलो दोस्तों, मैं हूं Aman Sharma, welcome to ScoreShala. आज हम देखने जा रहे हैं chapter the age of industrialisation. बच्चा, इससे पहले वाले वीडियो के अंदर हमने फैक्ट्रीज के बारे में देख लिया था, मशीन्स के बारे में हमने समझ लिया था कि अभी तक जो मशीन्स है ना उसको इतना अच्छे से ना एक्सेप्ट नहीं किया जा रहा था। तो सर जो Industrialisation का जो फेज है वो किन चीजों पे डिपेंड हुआ करता था सर? या तो लेबर या फिर कौन सी मशीनरी। तो मशीनरी हम देख चुके, पर हम इस वीडियो इस टॉपिक के अंदर हम क्या देखने वाले हैं, hand labour and steam power. Basically हम hand labour के बारे में जानेंगे सर, आखिर जो ये लेबर होता था ना वो आखिर कैसा, उनका क्या सिनारियो चल रहा था। Why did some industrialist in 19th century Europe prefer hand labour over machines. अब बच्चा जो हमारा एक है ना मोटिव रहा है अभी तक, जो हम जिस थ्रू इन सभी जो चैप्टर्स को करते जा रहे हैं वो क्या है सर, क्वेश्चन बेस्ड अप्रोच है सर। तो क्वेश्चन क्या है हमारे सामने, Why did some industrialists in 19th century Europe prefer hand labor over machine? आखिर ऐसा क्या था कि जो ये जो इंडस्ट्रियलिस्ट जो थे ना 19th century के अंदर, वो क्या कर रहे थे, प्रीफर hand labour को ओवर मशीन्स। मशीन को यूज करने के बिहाफ में वो क्या यूज करना चाह रहे थे सर, वो यूज करना चाह रहे थे hand labour को। सर ऐसा क्यों था सर? तो देखो sir, in Victorian Britain there was no shortage of human labour. अब अच्छा क्या सीन था, जो विक्टोरियन ब्रिटेन था, इसका मतलब नाइनटीन सेंचुरी का जो ब्रिटेन था ना, वहां पे उस टाइम किसी टाइप की शॉर्टेज नहीं थी लेबर की, वहां पे उस टाइम है ना बहुत ज्यादा लेबर था। Poor peasants and vagrants move to the cities in large numbers. क्यों हो रहा था सर? क्योंकि जो अब पीजेंट्स थे, जो गरीब लोग थे ना, जो गरीब पीजेंट्स थे ना, वो अब कहाँ बढ़ रहे थे, सिटीज की तरफ बढ़ रहे थे। क्यों बढ़ रहे थे सर? तो ताकि उन्हें क्या मिल सके सर, जॉब्स मिल सके। और कहाँ किस लिए वो वेट कर रहे थे, वर्क के लिए वो वेट कर रहे थे। As you will know when there is a plenty of labour wages are low. अब बच्चा जैसे कि हमें पता है क्या सर, जिस भी चीज की है ना सप्लाई ज्यादा होती है तो उसके जो रेट है, उसकी जो प्राइसेस है वो कैसी हो जाती है, वो डिक्लाइन कर जाती है। तो सर वैसे ही तो था, जैसे ही जो लेबर है ना, लेबर की एक होती है ना सप्लाई बढ़ गई, मतलब ज्यादा से ज्यादा लेबर होने लग गया, तो उस टाइम उनकी जो वेजेस है वो क्या हो गई, लो हो गई। So industrialist had no problem of labour shortage और हाई वेज कॉस्ट। अब ऐसे में बच्चा क्या सीन था ना कि जो इंडस्ट्रियलिस्ट हुआ करते थे ना, उनके पास लेबर शॉर्टेज की तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं थी, क्योंकि जो उनको लेबर है वो बहुत ज्यादा कम वेजेस के अंदर मिल रहा था और उनको हाई वेज कॉस्ट का कोई डर नहीं था कि उनकी जो कॉस्ट है वो बहुत ज्यादा आ जाएगी। They did not want to introduce machines that got rid of human labour and required large capital investment. अब बच्चा ऐसे में क्या था ना, जो ये न्यू जो इंडस्ट्रियलिस्ट थे ना, वो चाहते ही नहीं थे कि जो मशीन्स है ना वो इंट्रोड्यूस हो फैक्ट्रीज में। क्यों सर? क्योंकि उससे क्या होगा, जो उनका जो लेबर जो है, जो ह्यूमन लेबर है जिसकी कॉस्ट बहुत ज्यादा कम आ रही है, वो उससे क्या हो जाएगा, वो हट जाएगा, वो उस फील्ड से चला जाएगा। और ऐसे में न्यू मशीनरीज को लगाने के लिए बच्चा क्या चाहिए, न्यू कैपिटल इन्वेस्टमेंट भी तो चाहिए, लार्ज कैपिटल इन्वेस्टमेंट चाहिए। अब वो कहां से आता? तो ऐसे सिनारियो में in many industries the demand for labour was seasonal. अब जैसा कि हमें पता है कि कुछ जो इंडस्ट्रीज होती है ना वो सीजन बेस्ड इंडस्ट्री होती है, जैसे कि gas work and beverages were specially busy through the cold months. Okay, so they need more workers to meet their peak demand. तो बच्चे क्या सीन था, जो ये गैस वर्क और जो ये बेवरेजेस होती थी ना, वो किस सीन में सीजन में चला करती थी, सिर्फ कोल्ड मंथ्स में उनका प्रोडक्शन हुआ करता था। तो उनको सबसे ज्यादा जो नीड थी ना किसकी लेबर की, वो कब हुआ करती थी, वो उनके कोल्ड मंथ्स में हुआ करती थी। Book binders and printers catering to Christmas demand to needed extra hands before December. अब ऐसे में बच्चे ये समझ में आ चुका था कि उन्हें मशीन्स की कोई जरूरत ही नहीं थी। इस सिनेरियो में at the water front winter was the time that ships were repaired and spruced up. In all such industries where production fluctuated with the season, industrialists usually preferred hand labour employing workers for the season. अब ऐसे में बच्चा क्या होता था, जो ये सीजनल वर्क्स होता था ना, इसके लिए वो लोग क्या करते थे, जो सीजनल वर्कर्स होते थे ना, बस उन्हीं को क्या कर लेते थे, एम्प्लॉय कर लेते थे। उन लोगों ने सोचा कि आखिर हमें कहाँ जरूरत आ रही है कि हम है ना लार्ज कैपिटल इन्वेस्टमेंट करें मशीन्स का, और उसका यूज भी कब होगा, उनके एक सीजन के अंदर होगा। तो ऐसे में बच्चा उनके एस्टेब्लिश करने का कोई मोटिव उनको दिख नहीं रहा था। Why were some industries reluctant to introduce new machines? अब ऐसा बच्चे क्या सीन था कि इंडस्ट्रियलिस्ट जो थे ना वो डर रहे थे किससे सर, इंट्रोड्यूस करने से, किसको सर, न्यू मशीन्स को। A range of products could be produced only with the hand labour. Machines were oriented to producing uniform standardized goods for a mass market. अब ऐसा क्या सीन था ना बच्चा कि जो है ना a range of products could be produced only with the hand labour. Machines were oriented to producing uniform standardized goods for a mass market. अब बच्चा क्या था ना, मशीन्स का यूज तो सिर्फ किस लिए किया जाता था, ताकि वो जो एक है ना स्टैंडर्डाइज यूनिफॉर्म जो प्रोडक्ट्स जिनको उनको प्रोड्यूस करना था ना, सिर्फ उसका ध्यान रखा जाता था। किसके लिए सर, मास मार्केट के लिए। मास मार्केट मतलब सर इंडिया जैसा जो मार्केट होता था ना उसके लिए। But the demand in the market was often for goods with intricate designs and specific shapes. In mid nineteen century Britain for instance 500 varieties of hammers were produced and 45 kinds of axes. This required human skills, not mechanical technology. अब बच्चा जैसे हमने देखा क्या है कि जो मशीन्स है ना, मशीन्स तो कैसे प्रोडक्ट्स को प्रोड्यूस करेगी, जो कैसे होंगे, एक जैसे होंगे, यूनिफॉर्म होंगे। अब और उसी के साथ साथ उनका एक स्टैंडर्ड होगा और वो स्टैंडर्ड उनका फिक्स होगा। तो ऐसे सिनारियो में क्या होगा ना बच्चा कि उस टाइम उनका जो एक है ना ह्यूमन जो लेबर है, हैंडमेड जो उनका जो प्रोडक्ट है ना, उसकी जो एक डिमांड है वो फुलफिल नहीं हो पाएगी। क्यों नहीं हो पाएगी? क्योंकि सर जो हैंडमेड जो हमारे जो प्रोडक्ट्स होते थे उनमें से आप ये देख लीजिए 500 वेराइटीज होती थी किसकी सर, हैमर्स की। सिर्फ हैमर्स की कितनी वेराइटीज थी, 500, और इसी के साथ साथ 45 काइंड्स ऑफ एक्सेस हुआ करती थी। तो बच्चा ये जो मशीन के लिए इम्पॉसिबल है कि वो इतने टाइप की इतनी वेराइटी एक साथ वो प्रोड्यूस करे। ऐसे सिनारियो में in Victorian Britain the upper classes, the aristocrats and the bourgeoisie preferred things produced by hand. अब बच्चा जो वहां की जो रिच क्लास थी ना, जो वहां की अपर क्लास थी, वो बस यही प्रीफर करती थी कि वो ज्यादा से ज्यादा किन गुड्स को यूज करे जो किससे बने हो, बाय हैंड बने हो, हैंडमेड जो प्रोडक्ट्स है ना उनको यूज करने के लिए वो ज्यादा अपनी विलिंग दिखाती थी। ऐसे सिनारियो में handmade products came to symbolize refinement and class, क्योंकि जो हैंडमेड प्रोडक्ट्स होते थे वो बच्चा वो उनकी एक क्लास को शो करते थे कि वो किस क्लास से बिलोंग करते हैं। They were Better finish, individually produce and carefully design. क्योंकि बच्चा जब भी हम खुद हमारे एक किसी हाथों से जो हम, हम कुछ बनाते हैं ना, तो हम उसके अंदर हमारी जितनी भी हम जो भी क्रिएटिविटी उसमें डाल सकते हैं, जितना फाइन उसको बना सकते हैं ना, हम उसको उतना बनाने की ट्राई करते हैं। तो ऐसे में क्या होता है, machine made goods were for export to the colony. तब जो मशीन मेड जो गुड्स होते थे ना, जिनकी कॉस्ट कम होती थी, जिनकी प्राइसेस कम होती थी, वो यूज किया जाता था सर बस किसके लिए, एक्सपोर्ट के लिए। सर एक्सपोर्ट कहाँ पे सर, कॉलोनीज में एक्सपोर्ट के लिए, क्योंकि जो कॉलोनीज थी ना, वहां पे कॉलोनीज की हालत है, जो उनकी जो इकोनॉमी है ना, उसकी जो एक सीवियर कंडीशन थी, उस सिनारियो के अंदर वहां पे उन लोगों को क्या चाहिए था, ऐसे प्रोडक्ट चाहिए थे जिसकी कॉस्ट क्या हो, बहुत ज्यादा कम हो। In countries with labour shortage, industrialist were keen on using mechanical power so that the need for human labour can be minimize. अब बच्चा क्या सिनारियो होता था, जो इंडस्ट्रियलिस्ट है ना, वो उन कंट्रीज में मशीन्स का यूज किया करते थे जहां पे जो लेबर है ना, लेबर शॉर्टेज है, लेबर क्या है, बहुत ज्यादा मिनिमाइज है। तो ऐसे सिनारियो में वो लोग क्या करते थे, ज्यादा से ज्यादा यूज करते थे किसको, मैकेनिकल पावर को, ताकि वो क्या कर सके, लेबर को मिनिमाइज कर सके और जो ह्यूमन पावर है ना उसको रिप्लेस कर सके किस पावर से, मैकेनिकल पावर से। अब ऐसे में बच्चा हम इस चैप्टर का एक बार है ना रिकैप ले लेते हैं। तो जैसे कि आज हमने क्या क्या पढ़ा, तो हमने पहले एक क्वेश्चन देखा, why did some industrialist in 19th century Europe prefer hand labour over machines. ऐसा क्यों था कि जो इंडस्ट्रियलिस्ट है ना वो मशीन्स को यूज करना ही नहीं चाहते थे। तो हमने उनके कुछ कारण देखे, फिर उसके बारे में हमने देखा कि कुछ जो सीजन थे, जो कुछ फैक्ट्रीज थी ना, वो कैसी थी, सीजन बेस्ड फैक्ट्रीज थी। तो ऐसे में क्या था ना, वहां पे जो एक लार्ज कैपिटल इन्वेस्टमेंट नहीं किया जा सकता था। और इसी के साथ साथ बच्चा वहां का जो लेबर था वो बहुत ज्यादा क्या था, सस्ता था। Why were some industrialist reluctant to introduce new machines. आखिर बच्चा जो ये जो इंडस्ट्रियलिस्ट हुआ करते थे वो रेलुक्टेंट मतलब वो डर क्यों रहे थे न्यू मशीन को इंट्रोड्यूस करने से, हमने उसका कारण देखा। फिर उसके बाद हमने ये देखा कि वहां के जो लोग थे, जो वहां की जो रिच क्लास थी, उसको क्या चाहिए थे, उसको हैंडमेड प्रोडक्ट्स चाहिए थे। और हैंडमेड प्रोडक्ट्स की बच्चे वेराइटीज हमने देखी, 500 types of hammers and 45 kinds of axes. तो ऐसे में मशीन के लिए तो ये इम्पॉसिबल होता कि इन सभी टाइप्स के जो हैमर्स है, जो एक्सेस है, उनको वो बना पाए। फिर हमने ये देखा बच्चा एंड के अंदर कि ये जो सभी चीजें थी ना, जो वो जो मशीन मशीन से जो प्रोड्यूस होता था वो कहाँ यूज होता था, कॉलोनीज में यूज होता था। और इसी के साथ साथ जहाँ पे लेबर शॉर्टेज होता था वहां पे मशीन्स का यूज किया जाता था, ताकि जो मैन पावर है उसको रिप्लेस किया जा सके मैकेनिकल पावर से। तो बच्चा इस वीडियो के अंदर इतना ही, इस टॉपिक के अंदर इतना ही। अगर आपको कोई भी किसी भी टाइप का डाउट हो इस चैप्टर से रिलेटेड, इस टॉपिक से रिलेटेड, तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके हमें बता सकते हैं। Thank you.